हेलो वेलकम फ्रेंड्स तो दोस्तो आज का हमारा टॉपिक है LNMU BA में अच्छा मार्क्स कैसे लाए दोस्तो आप लोगों का बहुत सारा क्वेडिस आ रहा था कि LNMU के लिए सिल्फ नोट कैसे बनाएं बेस्ट जो गेस पेपर है ये कौन सा है LNMU exam के लिए हम आंसर को कितने पेज में लिखे राइटिंग रियल में LNMU के exam में मैंने रखता है या नहीं तो इन सभी प्रसनों का जवाब भी हम इस वीडियो में देंगे दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं जो आप लोगों की बीच कुछ strategy share करने जा रहा हूँ इसको अगर आप follow करते हो तो आप आसानी से कम समय में अच्छा marks ले सकते हो आसानी से अच्छा marks पा सकते हो दोस्तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि आप लोगों में से maximum students होते हैं जो bachelor भी कर रहे होते हैं और competition का भी तयारी कर रहे होते हैं तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग अपना main focus competition पर ही रखना लेकिन exam date का notification आने से लगबग एक मैने पहले आप लोग exam की तयारी में जरूर जूट जाना केबल एक मैने भी ढंग से आप लोग बढ़ लोगे LNMU के लिए तो आप असानी से अच्छा marks ला सकते हो क्योंकि LNMU में syllabus बहुत tough नहीं होता है, syllabus बहुत long नहीं होता है आप कम समय में सभी syllabus को cover कर सकते हो और असानी से अच्छा marks भी ला सकते हो बस कुछ चीजों पर आपको focus करना होगा और वो कौन-कौन से चीज़े है तो चलिए मैं इस वीडियो के माधियम से आप लोगों को share कर रहा हूँ दोस्तो आप लोग चाहते हो कि कम समय में अच्छा marks आए तो सबसे पहला काम करना दोस्तो आप लोग लनम्यू जो official syllabus जारी किया है उसको आप लोग देखो और सभी syllabus को नहीं देखोगे आप लोगों का जो syllabus है जैसे मालेजी किसी का history honors होगा किसी का political science honors होगा किसी का geography honors होगा तो जिसका जो भी honors paper है उसका honors ही नहीं सबसीडिरी का भी सभी का आप लोग syllabus देखोगे और इस syllabus आपको खाँप मिलेगा तो LNMU के website पे आपको syllabus मिल जाएगा suppose अगर नहीं मिले तो आप लोग करना क्या तो इसी चैनल समपोर्ण इंगलिस चैनल पे मैं playlist बनाया हूँ part 1 syllabus, part 2 syllabus, part 3 syllabus तो आप जिस part में हो उस playlist में जाके syllabus वाले वीडियो को देखना अगर किसी syllabus का वीडियो नहीं बना हुआ है तो आप मुझे comments कर देना इस वीडियो में मैं उस पे वीडियो आपको बना के देदूँगा दोस्तो होता क्या है तो LNMU में जो syllabus दिया हुआ है इनसे बाहर 0.1% भी सवाल नहीं आता है आगे जैसे माली जी अगर आपके syllabus में 10 टोपिक दिया हुआ है तो 11 टोपिक से सवाल पूछने का कोई यहां पर प्रोसेस ही नहीं है कोई प्रकिरिया ही नहीं होता है यानि कि जो दिया हुआ है वहीं से question आता है तो पहला आप काम करेगे syllabus को बारबर देखेंगे अपने पास रखेंगे अगला काम करेंगे आप previous year question paper को देखेंगे syllabus देखने से तो आपको यह पता चलेगा कि हमको पढ़ना क्या है लेकिन जब आप previous year question paper को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यह जो syllabus दिया हुआ है इन syllabus से सवाल किस प्रकार से पूछे जाते हैं तो इन से आपको यह पता चलेगा और previous year question paper का भी दोस्तों मैं बहुत सार बीडियो बना चुका हूँ जैसे कि 2020 में max जितने भी exam हुए है सभी का question paper का मैं review किया हूँ बीडियो बनाया हूँ आपको यह channel पे मिल भी जाएगी जिसका आपको जरूरत हो जैसे मालेजी हिस्ट्री ओनर्स हो गया और आपको 2017, 18, 19, 20, 4 साल का लेना हो तो आप मुझे इस इसी वीडियो में comments करके बता देना मैं चारो साल का एक ही वीडियो में 10 मिनिट के वीडियो बना के आप लोगों को share कर दूँगा चाहे आप लोगों का जो भी paper होगा history का होगा, political science का होगा, geography का होगा, English literature का होगा, कोई भी होगा, आप comments कर देना तो दूसरा काम यह करोगा तीसरा काम आप करोगे दोस्तो self note और चौथा जो बात है दोस्तो जिसको आपको ignore करना है वो guess paper मैं बार बार कह रहा हूँ, हमेशा से कहता रहा हूँ, आप लोग guess paper नहीं पढ़ोगे, कारण क्या, तो केवल आप ही नहीं guess paper पढ़ रहे होंगे, LNMU से जितने भी college connect हैं, उ और उसी से cheating करके लिखता है एक्जाम में, और इसका result क्या आता है, तो सभी को एकी परकार का marks आता है, किसी को 55, किसी को 56, किसी को 50, यानि कि average marks ही आता है, अच्छा marks नहीं आता है, और यहीं होता है इसका कारण कि सभी एकी परकार के answer लिखते हैं, किसी का answer दूसरे से self note बनाओगे, और self note किस परकार से बनाओगे, तो जो आपके syllabus में दिया हुआ है, जैसे माले जी आपके syllabus में दिया हुआ है, 1857 की करांती, तो आप Google पे जाओगे, Google पे सर्च करोगे, 1857 की करांती, और वहाँ पे आपको एक website open होगा, Wikipedia, Wikipedia का content बहुत अच्छा होता है, गुल सही होता है, दूसरे platform के according, है न, तो आप लोग वहाँ से note बनाओगे, और एक मैं चीज़ा आपको यहाँ पे share कर दू, self note बनाने का जो process होता है, प्रकेडिया होते है, बहुत प्रकार से बना सकते हो, diagram का भी पढ़ियो कर सकते हो, flow chart का भी कर सकते हो, मानचितर का भी पाई चार्ट का भी कर सकते हो, लेकिन वो किस प्रकार से करेंगे, तो इसके लिए मैं एक special वीडियो बना दूँगा, तब तक आप लोग करना क्या, तो cable जैसे मानचितर संथाबन की करांती है, तो उसी से related आप चीज़ों को असान असान भासे में खुझ से बनाने लेना, गेस जो होता है दोस्तों, यहाँ पे grammatical चीज़ों का follow नहीं किया हुआ होता है, line by line, line by line, 4 से 5 पे एक प्रस्न का answer दिया हुआ रहता है, आप लोग उसी को क्या करते हो, फारते हो, और जाके answer लिखाते हो, यह नहीं करना है, कहाँ पे हमें line बदलना है, कहाँ पे हमें introduction द करने से, एक answer में 4 page की बज़े, अगर आप 2 page लिखते हो, और को एक अच्छा सा diagram वहाँ पे लिख देती हो, तो आपको उस 4 page में जितना चीज़ लिखोगे, और जितना अच्छा marks आपको नहीं मिलेगा, उतना marks यहाँ पे किवल 2 page में चीज़ों को लिखने से, एक diagram बनाने से, आपको मिल जाएगा, तो इसलिए आप लोग self note पे जैदा focus करना, अगला चीज़ आप लोग का आता है कि कितना page लिखे, तो मैं आप यहीं बता दिया हूँ, अगर आपका content अच्छा रहेगा, तो केवल आप 2 page लिखोगे, तो 2 page से आपको 20 में से 18-17 marks मिल जाएगा, औ और अगर content अच्छा नहीं लिखोगे, 5 से 6 page भी लिखोगे, तो 10 से 12 मिलना भी मुश्किल हो जाता है कभी-कभी, वो इसे भी students होते हैं, जिसको आप देखे होगे, 100 में से 30-35 से भी आता है, failover आता है हो, कारण यही है, वो चीज़ों को अच्छा से deliver नहीं करता है, उसका जो main focus होता है, वो only page भरने पे होता है, और जो सबसे important चीज है दोस्तों हो है handwriting, अभी इसी साल, English literature का जो मेरा batch भी चलता है, वहाँ पे एक student था, उसका जो हैं, दोस्तो, writing बहुत गजब था, वो पढ़ने में समझे बहुत ही यह था, विक था, लेकिन handwriting उसका बहुत exam में क्या किया, तो उसी चीज को रटा हुआ, चीज को लिख के आ गया, लेकिन उसका writing बहुत अच्छा था, आपको विश्वास नहीं होगा, English literature में 60% लाना भी बड़ी टफ हो जाता है, लेकिन यह इस बार part 2 में 83% लाया है, आपको विश्वास नहीं होगा, मैं screenshot डाल question क्यों आते हैं, तो देखे, मैं एक example यहाँ पे लिए हूँ, यह political science paper 2 का सैलेवस है, देखे, यहाँ पे जैसे दिया हुआ है, Indian political thought, और यहाँ पे दिया हुआ है, स्वामी बिवेका नंद, उसके बाद दिया हुआ है, दयानंद, सुरस्वत्ति, काउटिले, बाल गंगाध अरतिलग, गुपाल करेशन गोखले, अरविंद घूस, मातमा गांधी, देख रहे हो नो, जितना भी topic है, इस topic से बाहर कभी सवाल आया ही नहीं, मैं बहुँ सारे previous question paper का review किया हूँ, और देखा हूँ, कि एक भी person paper में नहीं होते हैं, जो सैलेवस से बाहर होते हैं, यानि स सैलेवस का यहां पर कितना मैने है, यह आप समझ सकते हूँ, इसलिए सैलेवस से बाहर आप कुछ मत पढ़ना, इसे भी आप लोग कमपटिशन का त्यारी कर रहे होंगे, आप लोग के पास समय भी उतना नहीं होगा, तो इसलिए देख रहे हैं, कि वहली 11 टोपिक ही दिया कर रहा हूँ, अगर पढ़ना भी तो गेस के चीज को आप आंसर करके एक्जाम मत लिखना, क्योंकि आपको अच्छा माक्स नहीं मिल पाएगा, और मैं आपको बता दूँ कि अब ग्रेजुएशन में दोस्तों 60% लाना समझे, बहुत ही जरूरी बन जाता है, कारण क्या, तो कंपटीशन इतना बढ़ रहा है, फ्यूचर में हो सकता है कंपटीशन को टालने के लिए, गवर्मेंट ये लागू कर दे कि ग्रेजुएशन में एटलेस्ट 60% होना चाहिए, 60% होना चाहिए, इसलिए 60% कम से कम आप जरूर ला लो, और उसके लिए आपको कुछ बेहत करोगे दोस्तों, तो 70-75% आसानी से आजाएगा दोस्तों और वो अच्छा माकस माना जाएगा, तो इसलिए आप लोगो को वेडियेसन जरूर करना होगा, गेस के आंसर पे इतना विसबास मत करिए, उसी पे इतना फोकस मत रहिए, कि उसी को चीट बना करके ले जाना है, अब जस्ट उसको लिख करके आजाना है, चीटी ले जाना है, अपना बनाईए, सिल्फ बनाईए, फैक्चुल चीज डालिए, वहाँ पे कनसेप्चुल चीज डालिए, देखिए कैसे अच्छा माकस नहीं आता है, मैं भी टोटल 8 पेपर दिया हूँ न, पार्ट 1 में 2 पे लिवर किया, तो अपने आप अच्छा माकसा आता चला गया, तो यही बात है दोस्तो, तो दोस्तो आज की वीडियो में यही सब आप लोगों से सेर करना था, अगली वीडियो में हम बात करेंगे, अगले दू दिन में आ जाएगे, कि सेल्फ नोट कैसे बनाए, उसमें डा करेंगे, और दोस्तो, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों के कनेक्ट में, LNMU का स्टूडेंट्स है, तो प्लीज संपोर्न इंगलिस चैनल के बारे में, आप लोग उनसे जरूर सेर करें, सजेस्ट करें, जितना क्राउड होगा हमारे इस चैनल पे, हम आप लोगों के लिए उतनाई करेंगे, आप लोग देख रहे होंगे, कि मैं इंगलिस का लगतार वीडियो डालता हूँ, कारण क्या, तो हमारे चैनल पर 80% से जैदा जो सब्सक्राइबर है, वो इंगलिस लिटीचर का है, इसलिए मैं जब इंगलिस का बनाता हूँ, त वहाँ पर रिस्पोंस अच्छा आता है, तो इसलिए मैं वही बनाता हूँ, अदर पर जैसे मैं बनाता हूँ, रिस्पोंस आता है नहीं, तो मेहनत करके रिस्पोंस नहीं आता है, तो अच्छा नहीं लगता है, और इसका सबसे बड़ी कारण एक ही है दोस्तों, कि हमारे चैनल के बारे में बहुत को पता नहीं है तो इसलिए और आप जानते भी होंगे हमें इस चैनल के माध्यम से इन्फोर्मेशन उनिवरसीटी से रिलेटेड इन्फोर्मेशन तो नहीं देते हैं लेकिन आपके युनिवरसीटी से रिलेटेड जितने भी education के वीडियो हो सकते हो सभी share करते हैं हर syllabus से related और इतना ही नहीं दूस्तों exam के समय में exam से जैसे exam date आ जाता है मैं हर subject का guess करता हूँ question का और आप लोग भली बाती परिचित होंगे हमारे guess से हमेशा 99% question टैली कर जाते हैं दस ही परसन देते हैं और उसी में से 8-9 परसन असानी से आ भी जाते हैं कारण है experience हो चुका है तिन-चार साल पढ़ा हूँ तो इसलिए ये काम भी कर जाता है तो इसलिए आप लोग उस request है LNMU के students से इस channel के बारे में बाते जरूर share करें दूस्तों हो सके तो video को जिसे माली जी हम को history बनाए और आपके connect में history का student हो तो उसको वीडियो share कर देजिए दूसरा वीडियो मत share कर दिए कोई English का वीडियो बनाता हूँ तो English वाले student को share कर दिए इस परकार से होगा कि दूस्तों तो students हमारे से जूर पाएंगे क्योंकि वीडियो में कमेंट्स आता रहता था कि आप से मैंने बहुत समय के बाद जूड़ा अगर मैं पहले जूड़ा होता तो मेरा preparation और बढ़िया हो जाता तो इस परकार के कमेंट्स पढ़ने से पता चलता है या भी भी हमारा channel के बारे में maximum को पता नहीं है कारण है new channel है तो इसलिए आप लोग छोटा सा help जरूर करना थैंक्यू सुमच दोस्तों